दोस्तों, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने 2.7 बिलियन डॉलर की लागत का heroin सीज किया है mundra port से, और ये भारत में तो लार्जेस्ट कैच है आज तक का। इतना बड़ा heroin की कंसाइनमेंट आज तक नहीं पकड़ी गई है और माना जा रहा है दुनिया की भी ये one of the largest consignment of heroin को पकड़ा गया है। तो क्या है इसमें, कहां से ये heroin ओरिजिनेट किया, इंडिया में कौन इंपोर्टर था एंड क्या पर्पस था इसको भेजने के पीछे, तो आइए आज इन सब पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, वहां पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, उसमें आपको कुछ भी अगर क्वेरी है स्टूडेंट्स की तो आप उससे एड्रेस कर सकते हैं, पूछ सकते हैं एंड मैं आपसे जरूर संपर्क करूंगा। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में है record heroin haul in Kutch, 3000 kilo 3 ton heroin 21,000 crore की कीमत की बरामद हुई, Biggest Catch Yet. वहीं जिस पोर्ट में हुआ है mundra port, तो अडानी ग्रुप जो कि ऑपरेटर है उन्होंने भी कुछ क्लैरिफिकेशन दे दिया है कि भाई हमारा कोई लेना देना नहीं है, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। क्या है ये सब कुछ, आइए इसको जानते हैं। तो न्यूज में दोस्तों जैसा है कि एक heroin की दो कंटेनर थी, कंसाइनमेंट थी जिसमें दो शिपिंग कंटेनर थे। ये अफगानिस्तान से ओरिजिनेट कर रही थी, कांधार से। कांधार से ये बंदर अब्बास पोर्ट ईरान गई और वो कंटेनर फिर शिप में कुछ अगर आप देखें तो गुजरात में mundra port में आती हुई दिखी और जहां पर उसे पकड़ लिया गया। तो आइए इसको मैप के थ्रू देखते हैं। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं ये जो ओरिजिनेट हुआ है ये कांधार में हुआ है। कांधार से आप देखें तो ये ईरान में स्थित बंदर अब्बास पोर्ट गया और बंदर अब्बास पोर्ट से दोस्तों इसको फर्दर भेजा गया कुछ यहां से, जैसा आप देख सकते हैं ये गया mundra port. तो mundra port यहां पर है दोस्तों गुजरात में। तो इस प्रकार से ये जो heroin है ये अफगानिस्तान यानी तालिबान के द्वारा भेजी गई थी और ये कहा जा रहा है गुजरात आई है। तो दोस्तों इतना ही नहीं है, बहुत ही हाई क्वालिटी heroin है, इसका भी कंफर्मेशन गुजरात के फॉरेंसिक लैबोरेटरी ने दे दिया है। तो ये जो इसको सीज किया है, the agency is directorate of revenue intelligence and ये कंसाइनमेंट की कीमत 2.7 बिलियन, 3 बिलियन, जो कि लार्जेस्ट सीजर ऑफ heroin है इंडिया में, single largest and across the globe भी शायद वन ऑफ द लार्जेस्ट होगा। तो कंसाइनमेंट की बात करें दोस्तों तो जो इंपोर्टर है इंडिया में वो एक विजयवाड़ा, विजयवाड़ा तमिलनाडु में एक कंपनी है आशी ट्रेडिंग कंपनी, जिसके ओनर हैं वैशाली और सुधाकर। तो जब कंटेनर इंपोर्ट किया गया था तो उसमें भी बोला गया था कि ये टैल्क स्टोन है। तो टैल्क स्टोन हो सकता है आप लोगों ने नहीं देखा हो तो आपको दिखा देता हूं दोस्तों। ये एक मिनरल होता है, टैल्कम पाउडर बनाने के काम आता है। तो इन्होंने कहा कि ये टैल्क स्टोन है और टैल्क स्टोन मंगवाया जा रहा था, लेकिन जब DRI ने इन पकड़ा तो वो पता चला कि भाई ये तो heroin है। तो वैशाली और सुधाकर कपल हैं, वही इस आशी ट्रेडिंग कंपनी के ओनर्स थे और ऑब्वियसली इनको हिरासत में ले लिया गया है। एंड माना जा रहा है एक डीआरआई के ऑफिशियल ने एनोनिमिटी मेंटेन करते हुए इस केस के बारे में कहा है कि ये आशी, ये वैशाली और सुधाकर जो कि आशी ट्रेडिंग कंपनी के ओनर हैं, ये अफगानिस्तान और ईरान बेस्ड पीपल से इंस्ट्रक्शन भी ले रहे थे, लेकिन इनका कमीशन रेट बहुत कम है, तो मोस्ट लाइकली ये बहुत स्मॉल प्लेयर हैं। तो लिंच पिन की तलाश अभी भी जारी है, अभी भी उसे ढूंढा जा रहा है। वहीं डीआरआई तो इसमें थी ही जिसने सीजर किया है, इसके सिवा ईडी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट भी इस इन्वेस्टिगेशन में कूद चुकी है और उन्होंने भी एक पीएमएलए के अंडर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया है। कहा है कि ये prevention of money laundering act के अंदर प्रॉपर केस बनता है, तो वो भी इन्वेस्टिगेट करेंगे। तो डीआरआई ने अब तक चार अफगान नेशनल्स और एक इंडियन सिटीजन को भी दिल्ली एनसीआर से पकड़ा है और उनको पकड़ते दौरान उन्होंने कई जगह रेड किए हैं, जिसमें एडिशनल 20 केजी heroin एंड 8 केजी कोकेन भी सीज किया गया है। दोस्तों अडानी पोर्ट्स के द्वारा ये पोर्ट ऑपरेटर थे इस mundra port के, तो Adani ports and SEZ limited ने भी कह दिया है कि भाई जितने भी पोर्ट्स अक्रॉस द कंट्री हैं तो पोर्ट ऑपरेटर्स कंटेनर को खोल नहीं सकते, एग्जामिन नहीं कर सकते, ये रोल बस और बस सरकारी संस्था का होता है। तो डीआरआई, कस्टम्स, इनके ऑफिशियल ही किसी भी कंटेनर को खोल सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। पोर्ट ऑपरेटर्स सिर्फ और सिर्फ पोर्ट को रन करते हैं, लोडिंग अनलोडिंग, इससे ज्यादा कुछ काम वो नहीं कर सकते। तो Adani ports and SEZ limited ने भी कह दिया है कि बेकार में हमें इसमें इन्वॉल्व ना करें, हमारे बस ये किसी कारण से अडानी पोर्ट में उतरा होगा जो भी होगा, लेकिन हमारा इससे इसके सिवा अदर देन अनलोडिंग और कोई रोल नहीं है। तो बाकी डीआरआई एंड कस्टम्स ही कर सकती है ऐसे केसेस को इन्वेस्टिगेशन। तो दोस्तों यहाँ पे इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी मेजरली कौन है? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस, इस संस्था को जान जाएं। तो directorate of revenue intelligence central board of indirect taxes and customs के अंदर आती है एंड उसी के ऑफिशियल्स इनको रन करते हैं। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा के अंदर आती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की ही ये एक प्रीमियर इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी है। तो दोस्तों इसके बारे में आपको बता दूं, डीआरआई की बात करूं तो ये कस्टम्स एक्ट को देश भर में एनफोर्स करती है। तो जैसे कोई कॉन्ट्राबैंड आर्टिकल है उसकी स्मगलिंग हो रही है तो उसको रोकना, फायर आर्म इंडिया में आ रहा है बंदूक गोला तो उसको रोकना, गोल्ड नारकोटिक्स ये अगर इंडिया में इंपोर्ट हो रहा है अनलॉफुल तरीके से उसको रोकना, fake Indian currency notes, antiques, wild life, environmental products है ना, हाथी के दांत हो गए, टाइगर की जो स्किन हो गई, इन सबको भी ये देखे तो यही बॉडी है जो कि इनके इंपोर्ट्स को चेक करती है। याद रखिएगा ये कोई स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है।
तो दोस्तों अगर हम बात करें drugs की, तो तालिबान कहा जा रहा है कि वर्ल्ड इकोनॉमीज ने तालिबान को डिसोन कर दिया है और उसके बाद ये तालिबान अपने आप को रन करने के लिए, फंड करने के लिए इस प्रकार के drugs सब दुनिया भर में भेजना शुरू करेंगे। और इसमें कहा जा रहा है जो एक्सपर्ट्स हैं कि इसमें टैसिट अप्रूवल ऑफ आईएसआई है एंड आईएसआई भी इसमें इन्वॉल्व है। तो दोस्तों दुनिया की बात करूं तो लगभग 95%, 95% ऑफ वर्ल्ड का ओपियम प्रोडक्शन बस और बस तीन देशों में होता है। कौन-कौन है? अफगानिस्तान, मेक्सिको एंड म्यांमार। तो आपको जल्दी से मैप में दिखा दूं दोस्तों, दिस इज म्यांमार, ये वाला पार्ट आप देखें तो यहां पे अफगानिस्तान, और तीसरा आप देखें तो दिस इज मेक्सिको। तो यही देश मिलके 95% ऑफ ड्रग प्रोडक्शन अगर हम देखें, ओपियम प्रोडक्शन अगर हम देखें तो उसके लिए ये जिम्मेदार हैं। तो यूएस कांग्रेस हियरिंग में एक्सपर्ट्स ने 2009 में जब अमेरिकन बूट्स अफगानिस्तान में थे, they were on the ground, उस टाइम पे जब अमेरिकन बूट्स, अमेरिकन सोल्जर्स बहुत मजबूत स्थिति में थे, अमेरिका बहुत मजबूती के साथ अफगानिस्तान को कंट्रोल करके रखी थी, उस 2009 में अमेरिकन एक्सपर्ट्स ने ऐसा कहा है। उसके बावजूद, अमेरिकन प्रेजेंस के बावजूद 50% यानी अफगानिस्तान की आधी जीडीपी से ज्यादा जीडीपी का, आधी से ज्यादा जीडीपी कहां से फंड हो रही है? इलीगल drugs ट्रेड से। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों अफगानिस्तान में इलीगल drugs ट्रेड कितना बड़ा बिजनेस हो चुका है। जहां तक बात है दोस्तों तालिबान की, तो तालिबान इसको आउटराइट बैन नहीं करती है। तालिबान में जो रूल है उनके मुताबिक कंजम्पशन ऑफ ओपिएट्स, आप ओपियम डिराइव्ड प्रोडक्ट्स को कंज्यूम नहीं कर सकते, दैट इज बैंड, वो बैंड है, लेकिन आप उसको कल्टीवेट कर सकते हैं यानी उगा सकते हैं, आप उसको सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से तालिबान बहुत ज्यादा ओपियम प्रोडक्शन ऑलरेडी दुनिया में आप देखें तो अब बढ़ाने वाली है तेजी से, क्योंकि वो मेन इकोनॉमी से कहीं ना कहीं नहीं मिलेगी। तो इस प्रकार से वर्ल्ड इकोनॉमी से अगर इंटरलिंक नहीं होगा तो वो इस प्रकार से अपनी illegal and black market economy के थ्रू ही अपने आप को रन करने का कोशिश करेगा। तो दोस्तों आने वाले दिनों में ऐसा कहा जा रहा है कि हमारी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं वो भी बहुत सतर्क हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि आने वाले दिनों में ऐसे और कंसाइनमेंट अभी आएंगे। बाकी दोस्तों ये इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है और आने वाले दिनों में जल्दी पता चलेगा इसका लिंच पिन इंडिया में कौन है। तो तब जब पता चलेगा तो बहुत अन्य नए खुलासे भी होंगे। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, PathFinder चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। एंड दोस्तों जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional को कवर करती है। तो दोस्तों फिर से याद दिला देता हूं, KC10 is the code, तो इससे आपको मेंटरशिप भी मिलती है। इसके सिवा दोस्तों Unacademy UPSC मेगा कॉम्बैट है, 10 करोड़ रुपए से ज्यादा की स्कॉलरशिप है, तो इसका फायदा उठाएं। KC10 कोड का यूज करें, 19 सितंबर 11 बजे है, उसे जल्दी से जाएं अनलॉक करें।
Hundred percent discount on participation यहां पर उपलब्ध है। इसके सिवा दोस्तों आपको बता देता हूं, आइकनिक और प्लस दो प्रकार के कोर्सेज हैं। आइकनिक सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं तो उसमें one on one guidance session होता है, आपको एक पर्सनल कोच मिलते हैं जो कि आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी बताते हैं, regular mains question answer practice होता है, स्टडी ट्रैकर मिलता है, हर पंद्रह दिन में एक्सपर्ट्स आपसे आपके सूटेबल टाइम पे दोनों जब बैठ के बात कर सकते हैं, क्या प्रोग्रेस हुआ, कहां पर अटक रहे हैं, ये सारी बातें होती हैं। स्टडी बूस्टर सेशन होता है and live classes from top educators तो आपको मिलते ही हैं, मॉक टेस्ट भी, क्विजेस भी, ये सब तो आपको मिलते ही हैं। तो दोस्तों ये एडिशनल बेनिफिट है आइकनिक का। तो प्लस सब्सक्रिप्शन की अगर हम कीमत देखें, एक साल की है चौवालीस हजार पांच सौ पचास रुपए, दो साल की चौसठ हजार आठ सौ रुपए, तीन साल की इक्यासी हजार रुपए। ये कीमतें तब है जब आप कोड के सी वन जीरो का इस्तेमाल करते हैं। वही दोस्तों अगर हम आइकनिक सब्सक्रिप्शन देखें तो इसकी एक साल की कीमत है sixty seven thousand fifty rupees, दो साल की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए, तीन साल की एक लाख अड़तीस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए। ये सारी कीमतें तब है जब आप के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करेंगे। इसके सिवा ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन है, एक साल की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code K C one zero. दोस्तों बाईस सितंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये आइडियल टाइम है, Unacademy सब्सक्रिप्शन आप जरूर अभी ले सकते हैं। तो इसके सिवा जब भी आए use the code K C one zero. I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.